मेरे पास ये जो डिवाइस है दोस्तों रियलमी ब्रांड की है। बैक साइड में नीचे की तरफ आप देख सकते हैं रियलमी की ब्रांडिंग है और इसका मॉडल नंबर है Realme P1 Pro 5G। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है Realme P1 Pro 5G। अब डिवाइस में प्रॉब्लम यह है दोस्तों कि डिवाइस हमारी पूरी तरह से Password Lock है। तो वीडियो को ध्यान से देखिए, इस video में मैं आपको Realme P1 Pro 5G को अनलॉक करने का बिल्कुल फ्री तरीका बताऊंगा। मेरी इस वीडियो को देखने के बाद घर बैठे बैठे विदाउट पीसी विदाउट laptop बिल्कुल फ्री में Realme P1 Pro 5G को आप अनलॉक कर पाएंगे, यानी कि इसका pattern, pin या password lock without PC without laptop बिल्कुल फ्री में रिमूव कर पाएंगे। तो दोस्तों आपने देखा डिवाइस हमारी पूरी तरह से Password Lock है। अब ध्यान से सुनिए डिवाइस को अनलॉक कैसे करना है। देखिए दोस्तों, डिवाइस को अनलॉक करने के लिए सबसे पहले आपको इसे पावर ऑफ करना होगा। जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से पावर ऑफ हो जाए तो डिवाइस के राइट साइड की तरफ देखेंगे दोस्तों तो आपको तीन बटन्स दिखाई देगी। सबसे ऊपर की तरफ वॉल्यूम अप, उसके बाद वॉल्यूम डाउन और बिल्कुल नीचे की तरफ पावर अनलॉक बटन। ध्यान से सुनिए डिवाइस को अनलॉक कैसे करना है। देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, सबसे पहले आपको डिवाइस को पावर ऑफ करना होगा। उसके बाद करना क्या है, ये जो वॉल्यूम डाउन बटन है और ये पावर अनलॉक बटन, आपको सिंपली करना क्या है, इन दोनों बटन्स को एक साथ प्रेस करके रखना है फाइव सेकेंड के लिए। ओके, फाइव सेकेंड तक प्रेस करके रखेंगे, आप देखेंगे आपकी डिवाइस ऑन होगी और डिस्प्ले पे रियलमी का लोगो दिखेगा। ध्यान रहे दोस्तों, डिवाइस जैसे ही ऑन होगी और रियलमी का लोगो दिखेगा, आप तुरंत इन दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेंगे। ओके, और उसके बाद मैक्सिमम फाइव सेकेंड तक वेट करेंगे तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस पूरी तरह से रिकवरी मोड पर एक्टिव हो जाएगी। ओके, मुझे उम्मीद है मेथड आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका है। अब चलिए ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं। अभी भी देख सकते हैं डिवाइस हमारी पूरी तरह से Password Lock है। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले आपको डिवाइस को पावर ऑफ करना है। तो डिवाइस को पावर ऑफ करने के लिए वॉल्यूम अप और पावर बटन, इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करें और सबसे पहले आप डिवाइस को पूरी तरह से पावर ऑफ कर लें। डिवाइस पावर ऑफ हो गई। अब ध्यान से देखिए, ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाने जा रहा हूं। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, इन दोनों बटन को आपको फाइव सेकंड तक प्रेस करके रखना है। तो ये देखिए, इन दोनों बटन को मैंने प्रेस किया। ध्यान रहे डिवाइस जैसे ही ऑन होगी रियलमी का लोगो दिखेगा, दोनों बटन से फिंगर हटा लेंगे। डिवाइस ऑन हो गई, दोनों बटन से मैंने फिंगर हटा लिया। मैक्सिमम फाइव सेकंड तक वेट करने के बाद आप देखेंगे आपकी डिवाइस पूरी तरह से रिकवरी मोड पर एक्टिव हो जाएगी। और ये देखिए दोस्तों, जो स्टेप्स मैंने आपको बताया सेम स्टेप्स फॉलो किया और आप देख सकते हैं दोस्तों डिवाइस पूरी तरह से रिकवरी मोड पर एक्टिव हो चुकी है। जब डिवाइस रिकवरी मोड पर एक्टिव होगी तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब यहां पे ध्यान दीजिए दोस्तों, ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं चाइनीज लैंग्वेज है, लेकिन बिल्कुल नीचे की तरफ इंग्लिश लैंग्वेज है। हमारे लिए जो कंफर्टेबल लैंग्वेज है वो है इंग्लिश, तो हम सिंपल यहाँ इंग्लिश लैंग्वेज पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही मैंने इंग्लिश लैंग्वेज पे क्लिक किया तो ऊपर की तरफ देखिए लिख के आ गया रिकवरी, और नीचे की तरफ तीन ऑप्शंस मिलते हैं, फॉर्मेट डेटा, रिबूट डिवाइस और पावर ऑफ।
आपको डिवाइस को अनलॉक करना है, इसलिए यहां पे आपको क्लिक करना होगा बिल्कुल फर्स्ट वाले ऑप्शन पे, यानी कि फॉर्मेट डेटा पे। तो यहां से मैंने फॉर्मेट डेटा पे क्लिक किया। अब जैसे ही मैंने फॉर्मेट डेटा पे क्लिक किया तो ऊपर की तरफ देखिए लिख के आ गया फॉर्मेट डेटा। यहां पे लिखा है प्लीज इंटर वेरिफिकेशन कोड और यहां पे देखिए चार अंकों का कोड है। एक चीज ध्यान दीजिए दोस्तों, ये जो कोड है ये कंटिन्यू चेंज होता रहता है। मेरे कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अगर यही सेम प्रोसेस आप अपने डिवाइस में फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे कोड कंटिन्यू चेंज होकर आएगा। ये देखिए कोड चेंज हो गया। तो पूरा कहने का मतलब ये है दोस्तों कि कोड को लेकर आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, कोड कंटिन्यू चेंज होता रहता है। आपने देखा कोड चेंज हो गया, तो अभी आपको करना क्या है, ये कोड मैनुअली यहां से एंटर करना है। तो कोड एंटर करते हैं दोस्तों, कोड है नाइन फोर वन और लास्ट में फोर। और ये देखिए जैसे ये कोड मैंने एंटर किया तो यहां ऊपर की तरफ देखिए लिख के आ गया फॉर्मेट डेटा। उसके बाद लिखा है all user data will be reset और आपके पास दो ऑप्शन है, कैंसल और फॉर्मेट। तो फाइनली आपको क्लिक करना होगा फॉर्मेट पे। तो यहां से मैंने फॉर्मेट पे क्लिक किया और ये देखिए वाइपिंग प्लीज वेट, कुछ सेकंड वेट करिए। कुछ सेकंड वेट करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे आपको डेटा फॉर्मेटेड का मैसेज आ जाएगा। तो डेटा फॉर्मेटेड का मैसेज आ गया, इसका मतलब डिवाइस हमारी कंप्लीटली अनलॉक हो चुकी है। तो फाइनली आपको क्लिक करना होगा ओके पे। तो यहां से मैंने ओके पे क्लिक किया। जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे आपकी device Realme P1 Pro 5G यहां पे रिबूट हो जाएगी। डिवाइस रिबूट हो गई ना। और अब दोस्तों आपको वेट करना है डिवाइस को पूरी तरह से ऑन होने तक, एक्टिव होने तक। इस video में मैंने आपको बताया Realme P1 Pro 5G को अनलॉक करने का बिल्कुल फ्री तरीका। जब डिवाइस रिबूट होकर पूरी तरह से ऑन होगी तो आप देखेंगे दोस्तों आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा और आपकी device Realme P1 Pro 5G पूरी तरह से अनलॉक हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आपको किसी भी ब्रांड की कोई भी डिवाइस घर बैठे-बैठे अनलॉक करवानी हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं दोस्तों। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। फिलहाल दोस्तों डिवाइस रिबूट हुई है, आपको वेट करना है इसे पूरी तरह से ऑन होने तक। अब यहां देखिए दोस्तों मैक्सिमम हमने एक मिनट तक वेट किया, डिवाइस रिबूट हुई और फाइनली डिवाइस रिबूट होकर एक्टिव हो चुकी है। आप देख सकते हैं डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है। तो चलिए कंप्लीट सेटअप करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा इस एरो पे, यहां से सिंपल आप नेक्स्ट पे क्लिक करें, सेलेक्ट रीजन, तो यहां से आप अपनी कंट्री इंडिया सेलेक्ट करें। उसके बाद यहां से सिंपल कंटिन्यू पे क्लिक करें, यहां से आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, वंस अगेन नेक्स्ट पे क्लिक करें। कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं, तो इस ऑप्शन को आपको सिंपल ऊपर से स्किप कर देना है। यहां नीचे की तरफ आपको मिलेगा मोर, मोर पे क्लिक करें, वंस अगेन मोर पे क्लिक करें, एक्सेप्ट आप इस पे क्लिक करें। ओके, ये देखिए अनलॉक मेथड का ऑप्शन आ गया। तो यहां से आप चाहें तो फिर से अपने डिवाइस में pattern, pin, password, फेस या फिंगर लॉक अप्लाई कर सकते हैं। इस ऑप्शन को मैं स्किप करूंगा, इसलिए मैंने स्किप पे क्लिक किया।
ओके, यहां देखिए नेविगेशन के दो ऑप्शन है, बटन या गेस्चर। आपको जो पसंद आए वो सेलेक्ट करें। उसके बाद आप सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करें, यहां से आप डन पे क्लिक करें। ओके, Realme UI नीचे की तरफ मिलता है गेट स्टार्टेड, आप इस पे क्लिक करें और बस अब जाके आपकी डिवाइस Realme P1 Pro 5G पूरी तरह से अनलॉक हो गई, पूरी तरह से एक्टिव हो गई। इस वीडियो में मैंने कंप्लीट सेटअप करके दिखा दिया। तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस था Realme P1 Pro 5G को अनलॉक करने का। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगी। अच्छी लगे वीडियो तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.